हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग लगने होने वाला है कि क्या सच में मार्केट की लंका लग जाएगी, क्योंकि आदि पुरुष के जो मीम्स है वो इतने बढ़िया है, क्या पिक्चर बनाया है, आप हंस हंस के पागल हो जाओगे कि रामायण चल रहा है या कोई कॉमेडी शो चल रहा है। बट एनीवेज, हम भी आज यही टॉपिक पे ज़्यादा डिस्कस करेंगे और आपको पता ही होगा कि कैसे फंटास्टिक आज दिन भर में दो ट्रेड गए बैंक निफ्टी के। एंड यहाँ पे आप देखोगे ना, एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्यों मुझे लगता है कि जिंदाल स्टील आने वाले दिनों में धमाका करने वाला है। यही मुझे एशियन पेंट्स के बारे में भी लग रहा था, यही मुझे बीएचएल के बारे में भी लग रहा था। तो ये जो कोई भी नए लोग हैं जिनको निफ्टी का, बैंक निफ्टी का एनालिसिस तो पसंद आता ही है, बट स्टॉक्स का एनालिसिस जानना है तो ये मैं सबसे एंड में करूँगा, तो इसके लिए बैठे रहना और सुनते रहना, सीखते रहना बुक लेके। अब आज के दिन में सबसे पहले हमने क्या-क्या किया, आइए देखते हैं। ये जो बजाज फिनसर्व का जो ट्रेड लिया था, that was really really fantastic. इसका एनालिसिस हमने इंट्राडे में भी और पोजिशनल, ये दोनों जगह पे हमने ये किया था। बहुत फैंटास्टिक चला, आने वाले दिन में और अच्छा चलने वाला है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि मॉर्निंग को ही जो बैंक निफ्टी के ट्रेड्स थे 307 पॉइंट्स, फैंटास्टिक। और ये कौन सा था, 44,200 एंड सेकंड वापस 44,100, इसका भी आप देखोगे ऑलमोस्ट 199 पॉइंट्स। तो ये दिन भर का हमारा ट्रेड था। अगर आपको भी ऐसे फैंटास्टिक एनालिसिस चाहिए तो आप क्या करोगे, व्हाट्सएप कम्युनिटी की लिंक जो डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दी है उसे क्लिक करना और हमारे कम्युनिटी को ज्वाइंट होना। बट एक चीज़ याद रखना कि जैसे ही आप क्लिक करोगे कस्टमर सपोर्ट आपको लिंक भेजेगी, तो वो लिंक को क्लिक करके कम्युनिटी ज्वाइन करना मत भूलना। वहाँ पे हम इंट्राडे के एनालिसिस और ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग चार्ट्स रहेंगे, डालते रहेंगे। अपार्ट फ्रॉम that, अगर आप नए हो ये चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल बटन को हिट करना। और आइए चलते हैं फटाफट निफ्टी और बैंक निफ्टी के एनालिसिस पे। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, तो यहाँ पे आप देखोगे ना, तो हम निफ्टी का एनालिसिस डिटेल में करने को ट्राई करेंगे। ये निफ्टी का चार्ट है। अब यहाँ पे आप देखोगे क्या हो रहा है निफ्टी में, आइए देखते हैं वन बाय वन कि एक्चुअली निफ्टी कर क्या रही है। तो सबसे पहले आप देखोगे ना, ये चार्ट कौन सा है, तो ये चार्ट है, ये चार्ट है वन आवर का। तो ये आपको ध्यान देना है, वन आवर का चार्ट है। अब यहाँ पे आप देखोगे ना, वन आवर में निफ्टी ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर, वापस एक अच्छा खासा सेल आउट आ गया। ओके, अब ये सेल आउट अगर आप देखोगे ना थोड़ा सा ध्यान से, तो किधर भी मार्केट ने सपोर्ट नहीं लिया है। मार्केट ने एक स्पेसिफिक पॉइंट पे सपोर्ट लिया है जो कि एक ट्रेंड लाइन है। ओके, तो और वहीं पे जाके आप देखोगे निफ्टी ने आवरली चार्ट में एक अच्छा खासा रिवर्सल दिया है। बट क्या ये रिवर्सल सस्टेन होगा? तो थोड़ी सी यहाँ पे दिक्कत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो सेलिंग प्रेशर है, सेलिंग प्रेशर है। इसका मतलब क्या है? तो अगर आपको अच्छा खासा ऊपर का ट्रेड लेना है और 75 पॉइंट्स का गेन लेना है, आप 18,800 के बाद ही एटलीस्ट 15 मिनट्स की कैंडल क्लोज होनी चाहिए कुछ इस तरीके से। ये आवरली चार्ट है बट 15 मिनट्स की कैंडल कुछ इस तरीके से अगर क्लोज हो रही है 18,800 के ऊपर, तभी ही आप लॉन्ग जाओगे। कहाँ तक जाओगे? 18,870 तक। ओके, वैल्यूज याद रखना। और अगर 18870 चला गया तो अब के बार इससे भी ऊपर जाएगा। अब नीचे का ट्रेड आप कभी सोचोगे तो बहुत सिंपल है, यहाँ पे अगर आप ट्रेड करोगे कंफ्यूज हो जाओगे। 18710, 18710 के बाद ही आपको नीचे का ट्रेड सोचना है। कहाँ तक जा सकता है तो आप देखोगे ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, 20-23 पॉइंट ही नीचे जाएगा। वैसे भी 18,700 का पुट का सपोर्ट होगा, बट 18863 तक जा सकता है। इसको अगर तोड़ दिया तो स्ट्रेट अवे 18634। तो ये नंबर्स याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं हमेशा ये करता हूँ, ये तो ठीक है बट मार्केट मूव कैसा हो सकता है, तो यहाँ पे मार्केट का मुंह दिख-, देखते हैं। मार्केट के दो ही मुंह हो सकते हैं, गैप अप यहाँ तक जाएगा, अगर स्ट्रांग रहेगा, बुलिश बहुत रहेगा, 18800 के ऊपर जाएगा, सपोर्ट लेगा, टारगेट हिट होगा। तो ये एक पैटर्न है मार्केट का जो हो सकता है अगर मार्केट सुपर बुलिश है। अगर मार्केट वीक है तो फिर कैसे होगा, थोड़ा सा ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, ओके, अब के बार थोड़ा सा ऊपर, बाद में ये वाला 18700 के भी नीचे जाके 18683 और बेरिश रहेगा और नीचे जाएगा। तो ये नीचे का डायरेक्शन हो गया। तो आप देखोगे ये दो तरीके के डायरेक्शन है, और अगर आप लेवल्स को ठीक तरीके से समझ के फॉलो करोगे तो अच्छा खासा चांस है कि आप सक्सेसफुली ट्रेड कर सकोगे। अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप कम्युनिटी की लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन करना। ग्लोबल मार्केट अगर देखोगे तो डेफिनेटली सुपर बुलिश है। अब यूएस मार्केट को तो और ऊपर जाना है, 4600 एस एन पी 500 को जाना है। तो वैसे आप देखोगे तो ग्लोबल मार्केट का डेफिनेटली निफ्टी को सपोर्ट रहेगा। बैंक निफ्टी में कैसे ट्रेड कर सकते हैं तो आइए देखते हैं। मैं स्ट्रेट अवे आपको 15 मिनट्स में लेके चलता हूँ। ओके, 15 मिनट्स से पहले थोड़ा सा 1 आवर भी देख लेते हैं, क्योंकि वन आवर में जो क्लियरिटी आती है वो 15 मिनट्स में इमीडिएटली नहीं आ सकती। ये देखो ये क्या है, तो ये ट्रेंड लाइन है, एक्चुअली ये सपोर्ट है, अभी भी इसने सपोर्ट से ऊपर बाउंस मारा है। बहुत ही क्लियर है बैंक निफ्टी में कि अगर 15 मिनट्स में 43,760 के ऊपर जाता है, ओके 43,760, 15 minutes green candle, 15 minutes green candle, फिर क्या करना है, सी के बारे में सोचना है। कहाँ तक सोचना है, 44,000 तक। बहुत सिंपल है और बहुत अच्छा मुंह देगा। कौन से पॉइंट के बाद शॉर्ट के बारे में सोचना है, बहुत बहुत सिंपल है। अब के बार अगर ये पॉइंट के नीचे गया, ओके 43,500 के नीचे गया, सेटिंग्स बिलो 43,500। अब एक चीज़ याद रखना, भले ये बिलो है बट क्योंकि 43,500 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है तो ये जंप ज़रूर मारेगा, बट अब के बार क्या होगा, इससे ज़्यादा बड़ा जंप नहीं मारेगा और फाइनली नीचे जाएगा। तो आप थोड़ा सा आपके हिसाब से देख लो कि अगर समझो ये पॉइंट पे भी आ रहा है ना 43,600 के नीचे, तो इसका मतलब क्या है, 43,600 के नीचे वीकनेस है। आपका पहला टारगेट होगा 43,600 के नीचे प्रॉपरली 15 मिनट्स कैंडल क्लोजिंग, पहला टारगेट 43,500 जंप लगेगा। सेकंड टारगेट क्या रहेगा, तो सेकंड टारगेट मैं ज़्यादा नहीं दूंगा, 43,400। और इसके आगे के टारगेट्स चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इंट्राडे में जो व्हाट्सएप कम्युनिटी का एनालिसिस है उसे देखना पड़ेगा। तो होप आपको ये पूरा का पूरा बैंक निफ्टी का भी क्लियर हो गया। 43,760 के ऊपर बुलिश कहाँ तक, 44K तक, और 40 अगर कल ही रेड कैंडल वापस एक अच्छी खासी बन गई, 43,600 के नीचे जा रहा है तो ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, 43,500 तक ही जाएगा, वापस पुल बैक। और अब भी अगर जब ही नीचे जाएगा तो स्ट्रेट अवे तोड़ के 43,400। कल का दिन आज के दिन की तरह ही इंटरेस्टिंग रहेगा, तो बहुत इंपॉर्टेंट है आप अलर्ट रहना। और अब जो मेन टॉपिक है जिंदाल स्टील, जिंदाल स्टील देखते हैं कि क्या बनता है जिंदाल स्टील में। हम पहले मंथली चार्ट देखेंगे। सी मंथली चार्ट में बहुत ज़्यादा क्लियर है कि जिंदाल स्टील का जो रेजिस्टेंस है ना, ये समवेयर यहाँ पे है। ओके, तो अब जैसे ही जिंदाल स्टील 613 के ऊपर चला जाएगा, या ये मंथ में पूरा का पूरा पॉजिटिवली अगर क्लोज हो रहा है ना 600 के ऊपर, तो आपको ये नेक्स्ट 100 पॉइंट्स मिल सकते हैं। तो ये नेक्स्ट 100 पॉइंट्स के लिए आप डेफिनेटली ट्रेड करो। आप यहाँ पे भी देख सकते हो ऊपर चला गया, थोड़ा सा पुल बैक आया, वापस अभी ऊपर जा रहा है, बट अब भी ट्रेड करोगे फंस जाओगे क्योंकि नीचे भी जा सकता है। जब प्रॉपर 600 के ऊपर क्लोजिंग होगी ना, तब आप ये अगर 100 पॉइंट्स ये करोगे तो ही आप कमा सकते हो। अब ये मैंने क्यों आपको थोड़ा सा गुगली मार दिया, क्योंकि बहुत सिंपल है, सिर्फ 5% दिन का देख के बहुत सारे लोग ट्रेड लेते हैं, बट ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको पहले बड़े-बड़े रेजिस्टेंस देखना है। देखो मैंने कैसे इमीडिएटली मंथली चार्ट में ढूंढ लिया कि ये रेजिस्टेंस पॉइंट है, ये रेजिस्टेंस पॉइंट है। अब आपको मेजर कहाँ पे बैटिंग करना है वो पिच पता चला। अब ये जोन में जब रहेगा ना, तब अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में ट्रेड ढूंढने को टाइम, अ, ट्राई करोगे, बहुत अच्छा आप पैसा कमाओगे। बट देखो बुलिशनेस आ तो गया है, बट अभी भी ये पूरी तरीके से बुलिश नहीं है, यहाँ पे सेलिंग प्रेशर है, तो बहुत संभल के फिलहाल जिंदाल स्टील ट्रेड नहीं है। ये सेक्शन कहाँ पे लगा, जहाँ पे हर दिन हम स्टॉक को लेंगे, एक गुगली मारेंगे कि ट्रेड कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फ़िलहाल जिंदाल स्टील सही नहीं है। कौन से लेवल के बाद सही रहेगा, तो 600 के ऊपर जब जाएगा तब 700 के लिए सही रहेगा। ऐसे ही मैं हर दिन एक नया स्टॉक ढूंढते रहूँगा और आपको बताते रहूँगा। आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हो कि आपको कौन सा स्टॉक चाहिए जिसका हम आर या पार एनालिसिस करें, और ये सेक्शन का नाम रहेगा आर या पार। आप मुझे बताओ ये आर या पार स्टॉक का जो पार्ट है वो कैसे लगा, और क्या मैं मुझे ऐसे और सारे स्टॉक्स बताने चाहिए कि नहीं बताने चाहिए। Thanks a lot, और मिलते हैं कल again with a very exciting trade.